जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel GK Ram Bagri पर। देखिए, जब मैंने रावल रतन सिंह जी पढ़ाए थे तो वहाँ पे थोड़ा सा जिक्र किया था साका, जौहर और केसरिया का, और मैंने बताया भी था कि मैं इसके ऊपर एक कंप्लीट डिटेल वीडियो लेकर के आऊँगा। तो आज का जो टॉपिक है वो अपना रहने वाला है साका, केसरिया, जौहर, इन सब के बारे में। तो क्या है, अगर इतिहास का कोई विद्यार्थी है और कोई टीचर इतिहास पढ़ा रहा है ना, तो उसके लिए ये चीज़ जो है नॉर्मल होती है, मतलब आम बात है, वो डायरेक्ट साका बोल देता है तो उसी में बच्चे भी समझ जाते हैं और वो भी समझ जाते हैं। लेकिन जो इतिहास का नया विद्यार्थी है या जिसका फील्ड मतलब जो इतिहास से जुड़ा हुआ नहीं है या उसकी फैकल्टी अलग है, जैसे कोई साइंस बैकग्राउंड से, कोई कॉमर्स से या और जो अदर हैं उससे है, तो उनको क्या है थोड़ा सा इनके जो बीच का जो माइनर सा जो डिफरेंस है ना वो समझ में नहीं आता। तो आज जो है मैं इन सब के बारे में कंप्लीट डिटेल से बताने वाला हूँ। तो देखिए, सर्वप्रथम देख लेते हैं कि साका, पहले इसकी पृष्ठभूमि देख लेते हैं कि भाई इसका जो है मुख्य कारण क्या था। प्राचीन समय में अपने यहाँ के जो राजा महाराजा हैं उनकी छोटी-छोटी रियासतें या राज्य हुआ करते थे। एक राजा दूसरे राज्य पर हमला करता था अपना साम्राज्य विस्तार करने के लिए। लेकिन अपने भारत के जितने भी राजा थे वो एक दूसरे राजा को अगर जीत भी लेते थे ना, तो उसका जो राज्य वो हड़पते थे या फिर उससे जो बोल देते थे कि तू टैक्स दे देना और राज्य तू ही कर। तो अपने यहाँ की सीधी सी नीति ये थी कि अगर एक राजा दूसरे राजा से हार जाता है तो वो जो जीता है उसको टैक्स देगा और शासन कौन करेगा, वो खुद ही करेगा। लेकिन जब अरब आक्रमणकारियों ने यहाँ पर हमला शुरू किया तो वो क्या है, कबीलों में रहने वाले लोग थे, उनको जो ज़्यादा सभ्यता संस्कृति आती नहीं थी, हमेशा लूट मार करके ही अपना जीवन यापन करते थे। जब वो रेगिस्तान की तरफ से अपने भारत जो आबाद था इसकी तरफ बढ़े खजाने के लिए, तो उनमें क्या है थोड़ी सी जो बर्बरता है वो ज़्यादा थी। जब वो यहाँ किसी राजा को जीत लेते थे तो धन दौलत तो लूट के ले जाते थे, साथ में जो उसके महिलाएं होती थी, उस राज्य में जितनी महिलाएं स्त्रियां होती थी, बच्चियां होती थी, उनको ले जाते थे और उनके साथ गलत व्यवहार करते थे, उनको बेच देते थे, बाजार लगाते थे या उनको अपनी रखेल बना करके रख लेते थे। तो वो चीज़ थी। तो अपने राजपूत परंपरा में जो सतरानियाँ थी वो अपनी आबरू और इज्जत को बचाने के लिए जो है अपनी इच्छा से प्राणोत्सर्ग कर देती थी, उसको बोलते थे जौहर। तो इसके बारे में हम डिटेल से पढ़ने वाले हैं। तो वो चीज़ समझ में आ गई कि उसका जो कारण है वो कब से शुरू हुआ, जो अरब आक्रमणकारी है तब से ये परंपरा शुरू हुई थी, कौन सी, साका करने की। तो हम आगे देखते हैं डिटेल से। देखिए साका, साका शब्द जो है इसमें दो चीज़ें शामिल है। साका इसमें एक तो शामिल है जौहर और एक शामिल है केसरिया। देखिए जौहर शब्द पर गौर करते हैं। जौहर शब्द के दो अर्थ होते हैं, एक तो जो रत्न होते हैं बहुमूल्य रत्न, एक तो वो जौहर, और उसका जो काम करने वाला होता है वो होता है जौहरी। और जौहर का दूसरा अर्थ होता है एक अपनी इच्छा से बलिदान देना, मतलब जो अग्नि में देते हैं, अग्नि में जल करके भस्म हो जाते हैं, वो चीज़ है जौहर। इसी से मिलता जुलता एक और शब्द है जोहार। जोहार ये आदिवासी समुदाय में प्रचलित है, आदिवासी समुदाय मतलब जो बिरसा मुंडा हुए हैं, कभी उनके बारे में डिटेल से देखेंगे तो आदिवासी समुदाय में हम अभिवादन करते हैं, किसी को नमस्ते करते हैं, किसी को प्रणाम या नमन करते हैं, तो वहाँ पे यूज किया जाता है जोहार। तो दोनों को ध्यान रखना, इसमें औ की मात्रा है, इसमें ये जोहार है, ये जौहर है। तो जौहर अपने यहाँ पे काम आता है इतिहास में, जो रानियों ने जैसे रतन सिंह के टाइम पे किया, और भी आगे बहुत से जौहर हुए थे उनके बारे में देखते हैं। तो ये इस शब्द की चर्चा हो गई, रह जाएगा याद। अब देखिए जौहर कौन करती थी, इसको करती थी महिलाएं, और केसरिया कौन करते थे, पुरुष। देखिए जो जौहर और केसरिया है इसकी कंबाइंड फॉर्म होती थी कौन सी, साका। मतलब जौहर भी होगा और केसरिया भी होगा तो उसको बोलेंगे साका, और अगर दोनों में से एक चीज नहीं होती है तो उसको बोलते हैं अर्ध साका। हम आगे जिक्र करेंगे कहाँ कहाँ पे हुए थे और कहाँ पे कौन सा उदाहरण है उसके बारे में। तो साका में जौहर भी होगा और केसरिया होगा। जौहर कौन करेंगी, महिलाएं, केसरिया कौन करेगा, पुरुष। देखिए ये सिचुएशन कब आती थी, जब जो सामने की दुश्मन सेना है वो अपने से ज़्यादा है। जैसे कि चित्तौड़ के दूसरे साके में जो जयमल पत्ता और अपने यहाँ चित्तौड़ वाले थे वो मात्र आठ हज़ार सैनिक थे, जबकि उधर से जो सैनिक थे सामने अकबर की सेना में वो लगभग चालीस, अ, साठ, चालीस से साठ हज़ार के लगभग सैनिक थे। तो सीधा सा दिख रहा है कि अपनी सेना में सैनिक कम है तो वीर गति तो तय है, मतलब मरना और हारना तो तय है, लेकिन हारना है वो किस तरीके से हारना है उस चीज़ के ऊपर ये चीज़ निर्धारित है। देखिए अब मान लो अपने सैनिक हार गए तो वो क्या करेंगे, जो यहाँ की धन दौलत है, अनाज है, वो जितनी भी चीज़ें हैं वो उनको लूट करके ले जाते थे और साथ में जो महिलाएं बच्ची हैं उनको उठा करके ले जाते थे, फिर उनको बाज़ार में बेचते थे। तो उस चीज़ से बचने के लिए क्या करते हैं पहले कि जो जितनी भी महिलाएं हैं, देखिए एक रात ये चीज़ जो है डिपेंड करती है सिचुएशन के ऊपर कि जो लड़ाई हो रही है उस लड़ाई में वो महिलाएं अपनी मर्जी से अग्नि जला करके अग्नि में भस्म होती है। रणथंभौर का जो साका हुआ है उसमें देखते हैं हम कि जो पद्मला है वो मतलब वहाँ के तालाब में कूद करके अपनी जान दे देती है। तो उस सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है। जैसलमेर वाले साके में जो है वहाँ पे उनको ना तो पानी में कूदने का मौका मिला और ना ही आग जलाने का मौका मिला, तो उनको तुरंत हाथों हाथ तलवारों से काट दिया गया था सारी महिलाओं को। तो ये चीज़ डिपेंड करती है कि सिचुएशन कैसी क्रिएट हो रही है, जैसी सिचुएशन होती है उसी के हिसाब से फैसला लिया जाता है। तो देखिए कि अगर समय है तो कि भाई सुबह फाटक खोल नहीं किले के, तो उससे पहले रात्रि भोज का आयोजन किया जाता था, सब एक साथ मिलकर के खाना खाते थे लास्ट बार। और जितनी भी महिलाएं थी, महिलाओं के लिए एक सबसे बड़ी बात होती है कि अगर वो अपने पति के जीवित रहते, अगर वो मर जाती है तो उसको वो सौभाग्य मानती है अपना। इसलिए महिलाएं पूरे जैसे शादी में सजते हैं, पूरे सोलह श्रृंगार करके, सारे गहने वगैरह पहन करके और जो है फिर अग्नि में प्रवेश करती थी। तो उनके साथ जितने धन दौलत वो हीरे जवाहरात और जो होते थे उनके पहनने की मालाएं और जो कीमती बेशकीमती आभूषण, वो सब उन्हीं के साथ अग्नि में जल करके राख हो जाते थे। तो वो भी खत्म हो गया और अपने जो महिलाएं थी पीछे वो भी खत्म हो गए, तो बचे कौन? पुरुष। फिर बाद में पुरुष जो है अपना साफा उतारते और केसरिया धारण करके फिर युद्ध करते थे। तो देखिए महिलाएं क्या करती हैं, इसमें पूरे सोलह श्रृंगार करती है, सोलह श्रृंगार करके अपनी इच्छा से वो अग्नि जला करके उसमें बैठ जाती है और अपने प्राण त्याग देती है। अब इसके बाद में होता है केसरिया। देखिए अब ज़्यादातर बच्चों के कन्फ्यूजन होता है कि सर जौहर पहले होता है कि केसरिया पहले होता है। बहुत से टीचर बता भी देते हैं और बच्चे भी दिमाग में क्रिएट कर लेते हैं कि जब हारना तय होता है ना, उसके बाद में जौहर किया जाता है। भाई अगर हारना तय, ये कैसे डिफाइन करेंगे कि भाई हारना तय है? हारना तो ऑलरेडी पहले से ही तय हो चुका है कि सामने की सेना साठ हज़ार है और अपने सैनिक आठ हज़ार हैं, तो हार तो तय हो गई और मरना भी तय हो गया। अगर वो जीत भी जाएंगे तब भी किसी को जीवित नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि जीतने के बाद में जितने जीवित होते हैं उनको मरवा देते हैं। तो ये चीज़ है, इसीलिए पहले जौहर होता है, ये ध्यान रखना, जौहर पहले होगा, बाद में केसरिया होता है। केसरिया शब्द की बात करते हैं, केसरिया एक क्या है? रंग। केसरिया क्या है? एक रंग है। और इसको हमने जो है तिरंगे पर सबसे ऊपर रख रखा है, हरा, सफ़ेद और केसरिया। तो जो केसरिया कलर है वो किसका प्रतीक है? बलिदान का। मतलब हमने आज भी अपनी संस्कृति का निर्वहन करते हुए जो बलिदान है उसको सबसे ऊपर रखा है। कहाँ पे रखा है? सबसे ऊपर, अपने देश का जो ध्वज है उसमें। तो बलिदान सर्वोपरि होता है हर चीज़ में। तो केसरिया जो है, अब देखिए ये एक रंग है, इसका मतलब यूँ है कि जब राजपूत सैनिक लड़ने उतरते थे तो उससे पहले जो साफा बांधते अपनी परंपरा में इसे पगड़ी, तो उसको उतार करके एक नया साफा धारण करते थे उस दिन। कौन सा? केसरिया रंग का। उसका कलर कैसा होता था? केसरिया, जिसको आजकल भगवा बोलते हैं, वो दोनों एक ही चीज़ है। तो बस नाम अलग अलग हुआ है, लेकिन जो मूल रूप से था वो कौन सा था? केसरिया। तो इस रंग का साफा या पगड़ी बांध करके फिर युद्ध करने जाते थे। तो एक मकसद बचता था पुरुषों के लिए कि पीछे पूरा परिवार खत्म हो गया है, अब जीने के लिए कुछ बचा नहीं है। तो एक जो मकसद होता था वो होता था कि दुश्मन को सबसे ज़्यादा से ज़्यादा हानि पहुंचाई जाए और जितना ज़्यादा हो सके उतना नुकसान करके फिर वीरगति को प्राप्त हो। तो जब आदमी इस लेवल पर उतरता है ना, तो उसके लिए ये चीज़ सामने वाले पे बहुत भारी पड़ती है कि परिवार बचा नहीं है और अब सिर्फ क्या है, सामने वाले दुश्मन को हराना है। तो देखिए जब हम चित्तौड़ का जो सेकंड साका पढ़ते हैं तो वहाँ पे मैं बताऊँगा आठ हज़ार सैनिकों ने जो दुश्मन की सेना थी उसके चालीस हज़ार सैनिक मार दिए थे। सोचिए कितनी बड़ी बात होगी। तो ये चीज़ कौन करते हैं? पुरुष। तो रह जाएगा याद, साका, साका में जौहर और केसरिया दोनों होंगे। जौहर कौन करेंगी? महिलाएं करेंगी। और सोलह श्रृंगार करके इन सारी चीज़ें वो केसरिया जो है रंग है और इसको कौन करते हैं? पुरुष करते हैं। अब इसके बाद में है एक सती, एक शब्द है सती। देखिए सती में क्या होता है, इसमें भी महिलाएं होती है लेकिन एक महिला होती है, एक महिला। इसमें पति जीवित है, पति के जीवित रहते ये चीज़ की जाती है। और सती में जो है पति मरने के बाद में पति की मृत्यु हो जाती है, उसकी मृत्यु पर। देखिए जौहर में बहुत सारी महिलाएं शामिल हो सकती है। जैसे हम देखेंगे रतन सिंह के टाइम पे जब हुआ था तो पद्मिनी ने 1600 रानियों के साथ जौहर किया था। जो चित्तौड़ का सेकंड साका होता है उसमें तेरह हज़ार रानियों ने जौहर किया था। फिर थर्ड साके में 700 रानियों ने जौहर किया था। इसका मतलब यहाँ पे रानियाँ सारी महिलाएं होंगी, एक या एक से ज़्यादा हो सकती है, लेकिन यहाँ पर जो सती होती है वो एक महिला होती है, वो भी कब? जब पति की मृत्यु हो जाती है तब। सती जो है, ये सती होना एक एक कुप्रथा है, कुप्रथा जो कि अपने समाज में पहले व्याप्त थी, बाद में अंग्रेजों ने इसको बंद कर दिया। कब किया, कैसे किया, वो हम फिर बाद में डिटेल से पढ़ेंगे कभी। लेकिन जो सती है, जब पति की मृत्यु हो जाती थी तो क्या है, महिला को पति के साथ जो है चिताग्नि पर बिठा दिया जाता था और वो उसी अपने पति का सिर जो है गोद में लेकर के बैठती थी और उसी में अपने प्राण त्याग देती थी। कभी-कभी महिला की इच्छा भी नहीं होती थी, फिर भी उसको ज़बरदस्ती जो है सती कर दिया जाता था। तो ये चीज़ है। आपने अगर मंगल पांडे मूवी देखी है तो उसमें इसके बारे में थोड़ा सा सीन बताया हुआ है। फिल्मों में देखिए इतिहास की थोड़ी सी झलक बताई जाती है, इतिहास का जो है पूरा तथ्य नहीं होता, उसमें बहुत सारा तोड़ मरोड़ होता है, इतिहास के साथ छेड़खानी होती है। वो हम जैसे संदर्भ आएगा वहाँ पे मैं बता दूंगा कि कौन-कौन सी फिल्मों में क्या-क्या हुआ है, लेकिन फ़िलहाल ये ध्यान रखना। तो आप अगर उस फिल्म में देखोगे तो वहाँ पे वो आता है और अंग्रेज उसको चिताग्नि से उठा करके ले जाता है और वो वहाँ पे खिलाफ हो जाते हैं। तो ये चीज़ें बाद में अंग्रेजों ने इसको बंद कर दिया था। तो इसमें एक महिला होगी और पति की मृत्यु के बाद में ये भी वही उसी तरीके से पति मर गया है, फिर भी सोलह श्रृंगार करके सारी चीज़ें वो मेहंदी वगैरह लगा करके सिंदूर भर के उस तरीके से बैठती थी चिताग्नि पर और फिर जो है अपने प्राण त्यागती थी। तो इस चीज़ को देखिए, हम देखते हैं कि राजस्थान में अपने भारतीय इतिहास में अपने राजस्थान के लिए तो RPSC ने मान रखा है रणथंभौर वाला, उसको पहला साका मानते हैं। लेकिन भारतीय इतिहास में जो पहला साका हुआ है वो जब मैंने बप्पा रावल पढ़ाया था तो वहाँ पे भी बताया था कि जो सिंध पर आक्रमण होता है फर्स्ट बार और वहाँ पे कब्जा होता है सिंध टेरिटरी को, अगर अरब आक्रमणकारी अपने कब्जे में लेते हैं तो कौन सा था, सिंध, और हमला किया जाता 712 में मोहम्मद बिन कासिम ने। तो उसके समय भारत का पहले साके का प्रमाण अपन मानते हैं। लेकिन क्या ये भारत का पहला आक्रमण तो नहीं था कि जिसपे दुश्मनों ने आके कब्जा कर लिया? इससे पहले भी लड़ाइयाँ हुई होंगी और इससे पहले भी न जाने कितने जौहर साके हुए होंगे, लेकिन उसका प्रमाण अपने पास है नहीं, और है भी से कुछ पर उनको प्रमाणिकता नहीं दी गई है। जैसे जैसलमेर में भाटियों के समय भी हुआ था, कहते हैं सातवीं शताब्दी में, लेकिन जो प्रमाण अपने RPSC ने मान रखा है हमको क्वेश्चन सही करने से मतलब है। वैसे जब मैं जैसलमेर पढ़ाऊंगा तो वहाँ पे बताऊंगा कि बारह सौ निन्यानवे में भी वहाँ पे एक साका हुआ था, लेकिन वो बारह सौ निन्यानवे में उसको प्रमाणिक नहीं मानते, प्रमाणिक मानते हैं रणथंभौर वाले को जो तेरह सौ एक में हुआ था राणा हम्मीर के टाइम पे। तो हमें सिर्फ क्वेश्चन सही करने से मतलब है, वो इतिहास की बातें हैं जानने के लिए कि कब हुआ, क्या हुआ, कैसे हुआ। अगर हमें फैक्ट ज़्यादा ज्ञानी नहीं बनना, सीधी सी बात है, तो वो चीज़ है। तो जो RPSC ने प्रमाणिक मान रखा है हम उसी को सही मानेंगे, हमें दो नंबर से मतलब है, बापू घर आना चाहिए, किसी भी रास्ते आए, वो चीज़ है। देखिए तो और इसमें और भी सारी चीज़ें हैं कि वो भारत का पला सिंध वाला वो है पला साका, राजस्थान का पला साका जो मानते हैं वो रणथंभौर वाला है। अब देखिए इसमें जौहर कौन करती? महिलाएं। लेकिन अपने राजस्थान में एक जगह है भटनेर, भटनेर पर तैमूर का आक्रमण हुआ था, तो वहाँ पे मुस्लिम महिलाओं ने भी जो है जौहर किया था। मतलब जो हिंदू महिलाएं थी सही, उनके साथ जो मुस्लिम महिलाएं थी उन्होंने भी अपनी आबरू इज्जत बचाने के लिए जो है अग्नि में प्रवेश किया था। अब एक तो ये चीज़ हो गई। बात करते हैं रणथंभौर वाले की। तो रणथंभौर वाले को किताबें ज़्यादातर लिख देते हैं जल जौहर, लेकिन उसकी कहानी में जब रणथंभौर का इतिहास पढ़ाऊंगा तो वहाँ पे और डिटेल से बताऊंगा, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा आपका ध्यान खींचना चाहूँगा कि जो रंगदेवी है या राणा हमीर है, उनकी जो बेटी थी पद्मला, उस अकेली लड़की ने जो है तालाब में कूद करके अपनी जान दी थी। क्योंकि अपने राजपूत परंपरा में यूँ है कि जो बच्चियाँ होती है उनको नहीं मारा जाता। उनको क्या करते थे, जब भी ऐसी सिचुएशन क्रिएट होती थी तो उनको अपनी बुआ मौसी कहीं पे भी भेज देते थे और वहाँ या फिर उसकी शादी कर देते थे। लेकिन जो पद्मला थी वो थोड़ी सी नाबालिग थी और ऐसी सिचुएशन भी नहीं थी, क्योंकि जो दुर्गे वो घेरा हुआ था तो उसको भेज कैसे दे देते। तो इस कंडीशन में जो है वो अपनी जान दे देती है। और बाद में वहाँ पे जो है साका होता है, जब हम वहाँ पढ़ेंगे तो और एक एक चीज़ डिटेल से बताऊंगा मैं। तो वहाँ अकेली थी वो जिसने अपनी जान दी थी, लेकिन बाकी जितनी महिलाएं थी उन्होंने जो है जौहर से ही मतलब अग्नि में कूद करके अपनी जान दी थी। लेकिन पता नहीं अब वो किस तरीके से क्या मान रखा है और लोग मान लेते हैं, जो भी है हमें उसको जल जौहर में ही मानना है, लेकिन मैं बता रहा हूँ आपके लिए वो चीज़ है। फिर जौहर का मतलब है जौहर की ज्वाला उठनी चाहिए, तो भाई पानी में से तो आग नहीं निकल सकती, तो वो चीज़ है, तो उसको जल जौहर में मान लेते हैं। जो जैसलमेर वाला है वहाँ पे तो ना तो पानी था ना आग थी। सिचुएशन ऐसी क्रिएट हुई कि अमीर अली ने जैसे धोखा किया ना, तो मौका ही नहीं मिला कि भाई वहाँ पानी तो है ही नहीं, मौका ही नहीं मिला कि आग जलाएं कि नहीं जलाएं। तो हाँ, तो वहाँ जो महिलाएं थी तो उनको जो है तलवारों से काट दिया गया था। जब मैं जैसलमेर पढ़ाऊँगा तो वहाँ डिटेल से बताऊँगा और सारी चीज़ें। और एक और चीज़ है कि महिलाओं ने तो अपनी जान दी है, क्या पुरुषों ने भी ऐसे जान दी है? तो मारवाड़ रियासत में एक छोटी सी घटना आती है कि वहाँ पे ब्राह्मण और जो चारण पुरुष थे उन्होंने जौहर किया था। अगर पुरुष देते हैं, पुरुष पुरुष जौहर करते हैं तो उसको बोलते हैं जम्मत।
क्या बोलते हैं? जम्मत। एक और होता है पर्यावरण की रक्षा के लिए। पर्यावरण की रक्षा के लिए अगर साका किया जाता है तो उसको बोलते हैं खडाना, खडाना साका। जैसे अमृता देवी बिश्नोई ने, जो जोधपुर के राजा थे अभय सिंह जी, उसके समय अमृता देवी बिश्नोई ने यह बलिदान दिया था। जोधपुर में रामोजी बिश्नोई की पत्नी थी। पेड़ों को बचाने के लिए जो है तीन सौ तिरसठ लोग खेजड़ी से चिपक करके इसीलिए मर गए कि भाई हम हमारे सामने जो है पेड़ नहीं काटने देंगे। और जाम्भोजी की जो एक वो लाइन है कि सिर सांटे रुक रहे तो भी सस्तो जान, मतलब एक सिर के बदले अगर एक पेड़ भी बचता है ना तो भी सस्ता है। तो उस चीज़ को जो है उन्होंने चरितार्थ कर दिया था और अपना बलिदान दे दिया था, तो उसको बोलते हैं हम खडाना। पर्यावरण की रक्षा के लिए जो दिया वो है खडाना। आज मैंने ये सारी चीज़ें बता दी है कि साका क्या होता है, जौहर, केसरिया और सती। ये कंप्लीट जानकारी जितनी मेरे पास अवेलेबल थी उसके आधार पर मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। फिर किसी दिन कोई क्लास लेंगे तो उसमें मैं जितने भी राजस्थान में साके हुए हैं उनको एक बार एक नगर में निकाल लेंगे। जैसे चित्तौड़ में सबसे ज़्यादा हुए हैं तीन साके, रणथंभौर में हुआ है, जैसलमेर में हुए हैं ढाई साके, सिवाना में और बाड़मेर में हुए हैं, गागरोन में हुए हैं। तो उन सब के बारे में डिटेल से पढ़ लेंगे। और जैसे मैं क्लासें पढ़ाऊँगा तो वहाँ तो बताऊँगा ऐसे पूरा कंप्लीट डिटेल के लिए। आप चैनल पर बने रहिए और क्लासेज को देखते रहिए। I hope चीज़ें समझ में आई होगी। मेरी कोशिश थी कि कन्फ्यूजन जो होता है उसको क्लियर करूं और कर भी पाया हूँ शायद। अगर अच्छा लगा है तो इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना। ये प्री और मेंस के लिए किसी भी तरीके से सबके लिए काम आ सकता है। तो अब किसी और अन्य टॉपिक पर किसी दिन फिर मुलाकात होगी, लेकिन जो क्लासेज है मेवाड़ के इतिहास की वो तो कंटिन्यू रहेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।